नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Russia जो है वो यूक्रेन के ऊपर वैक्यूम बम यूज कर रहा है। तो ये वैक्यूम बम क्या होते हैं, ये क्लस्टर बम क्या होते हैं, आप बात करें ये थर्मोबैरिक, देखिए थर्मोबैरिक और वैक्यूम बम दोनों एक ही हैं, यानी एक बम के दो अलग-अलग नाम हो जाते हैं। यहाँ पर बेसिकली हम यहाँ पर दो ही बमों के बारे में डिस्कस करेंगे, एक तो क्लस्टर बम और एक थर्मोबैरिक बम। थर्मोबैरिक का दूसरा नाम जो है वो वैक्यूम बम है। क्लियर। पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए जो ह्यूमन राइट्स ग्रुप है, ह्यूमन राइट्स ग्रुप कौन कौन से हो गए, एक ही हो गया एमनेस्टी इंटरनेशनल हो गया और एक ह्यूमन राइट्स वॉच हो गया। इन दोनों ने आरोप लगाया है रूस के ऊपर कि वो यूक्रेन पर क्या कर रहा है, क्लस्टर बम और वैक्यूम बम का यूज कर रहा है। अब आपके दिमाग में ये आएगा कि क्या क्लस्टर बम और वैक्यूम बम का यूज करना प्रतिबंधित है क्या? तो थोड़ा सा अपने आप को शांत रख लीजिए, सारी बातों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। देखिए एमनेस्टी इंटरनेशनल, एमनेस्टी इंटरनेशनल एक एनजीओ है, भारत में ये पहले हुआ करती थी लेकिन अब नहीं है। अब भारत से नौ दो ग्यारह हो गई है, क्योंकि भारत सरकार ने इनसे पूछा कि आपके पास जो बाहर से जो पैसे आ रहे हैं बताइए जरा वो किस किस के हैं, थोड़ा सा हिसाब हमें दे दीजिए। तो इनके पास हिसाब था नहीं, तो इसलिए सोचा कि भैया हम यहाँ से नौ दो ग्यारह हो जाते हैं, तो ये चले गए यहाँ से। तो भारत में आज की डेट में ये फिलहाल काम नहीं करते हैं, एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी है आपको। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल ने कहा है अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून, अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून जिसमें क्लस्टर हथियारों का इस्तेमाल पर जो रोक लगाते हैं उसका हवाला देते हुए कहा है कि नागरिकों को मारने या घायल करने वाले अंधाधुंध, अंधाधुंध हमले करना एक युद्ध का अपराध है। क्योंकि रूस के द्वारा, रूस के ऊपर ये इल्जाम लगाए जा रहे हैं कि वो काफी बड़ी संख्या में क्लस्टर बम का यूज कर रहा है, बस लोगों के ऊपर गिराया जा रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर को बर्बाद किया जा रहा है, तो एक तरीके से वो युद्ध का अपराध है। जो आम नागरिक है उनको नहीं मरना चाहिए, लेकिन अब टारगेट किया जा रहा है आम नागरिकों के ऊपर भी, ऐसा इस एमनेस्टी इंटरनेशनल ने कहा है। साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून का एक ग्रुप और है जो क्या काम करता है, जो ये आर्म्ड कंफ्लिक्ट हुआ है उनके प्रभावों को सीमित करता है कि इससे ज्यादा नहीं जाना है, ये लिमिट तय करता है उसकी। और साथ ही साथ ये उन लोगों की भी रक्षा करता है जो युद्ध में हिस्सा नहीं ले रहे हैं, और साथ ही साथ युद्ध के, युद्ध में जो तरीके यूज किए जा रहे हैं उनको भी ये प्रतिबंधित करता है। क्लियर हुआ। अब क्लस्टर बम के बारे में थोड़ा बहुत हम बात कर लेते हैं कि क्लस्टर युद्ध सामग्री क्या क्या है। ये एक पारंपरिक युद्ध सामग्री, यानी काफी टाइम से इसका यूज किया जाता रहा है बहुत सारे युद्ध के अंदर भी। तो एक पारंपरिक युद्ध सामग्री है जिसके अंदर क्या होता है कि 20 किलोग्राम के छोटे छोटे बम होते हैं यहाँ पर, 20 किलोग्राम से भी कम वजन के, और इनको इस तरीके से डिजाइन किया जाता है। तो एक मिसाइल होती है, इस मिसाइल के अंदर जब छोड़ा जाता है तो इसमें से विस्फोट होकर ये बम जो है वो नीचे गिरने लग जाते हैं। अभी आपको दिखाऊंगा अभी उस चीज को मैं। या फिर क्या होता है कि एक हवाई जहाज के द्वारा इन छोटे छोटे बमों को गिरा दिया जाता है नीचे ऐसे। तो ये दो तरीके से गिराए जा सकते हैं। साथ ही साथ क्या होता है कि इन ये सटीक नहीं है, बस इनको गिरा दिया कहीं पर भी, जहां गिरेंगे एक तरीके से अंधाधुंध रूप से ये मनुष्यों को घायल करने के लिए, और जो इंफ्रास्ट्रक्चर है जैसे रनवे हो गया, रेलवे हो गया, पावर ट्रांसमिशन लाइन होगी, जो भी स्ट्रक्चर है, जो भी बिल्डिंग है, उनको खत्म करने के लिए इनका यूज किया जाता है। इस तरीके से इनको डिजाइन किया गया है। इनको हवाई जहाज से यानी विमान से, जेट जेट से या फिर टैंक से किसी भी तरीके से इनको लॉन्च किया जा सकता है। अब यहाँ पर आप लोगों को दिखेंगे तो यहाँ पर एक मिसाइल के द्वारा इनको लॉन्च किया जाता है। जब ये लॉन्च किया जाता है तो यहाँ पर विस्फोट होता है और फिर ये और छोटे-छोटे टुकड़ों में टूटकर नीचे जमीन पे गिरते हैं और वहां पर विस्फोट होता है। अब ये रहा आपके सामने, ये यूक्रेन के जो ऊपर युद्ध स्टार्ट हुआ हुआ है तो वहीं से मैंने एक इमेज ली है। तो वहां पर आपको ये शेल दिखेंगे, ये क्लस्टर बम के ही शेल हैं। अब यहाँ पर क्या कहा गया है कि इनमें से काफी सारे ऐसे विस्फोट या जो बम होते हैं जिनमें विस्फोट होता ही नहीं है। विस्फोट होता नहीं है तो वो क्या होता है कि जमीन के ऊपर ऐसे गिरे हुए होते हैं या फिर वो जमीन के अंदर ही धंस जाते हैं। लेकिन बाद में क्या दिक्कत आती है इनसे, अब ये जमीन के अंदर छुपे हुए हैं तो इनका पता लगाना तो हो गया मुश्किल। अब लड़ाई बंद होगी, लड़ाई बंद होगी तो अब नागरिक जो हैं वो बाहर निकलेंगे, अब उनके लिए खतरा पैदा हो जाएगा कि भैया कभी-कभी ये फट गए तो, क्योंकि बम जमीन के अंदर दबा हुआ है, जब फेंका था तब तो नहीं फटा था, लेकिन अब जमीन के अंदर क्या पता कोई चांस ऐसा कुछ भी हो सकता है वहां पर। क्लियर। अब यहाँ पर क्लस्टर युद्ध सामग्री का एक कन्वेंशन है, उस कन्वेंशन में विशेष रूप से इस चीज का ध्यान रखा जाता है कि जो ये क्लस्टर यू, जो क्लस्टर बम है इनका यूज किया गया, जो इनके बचे हुए हिस्से हैं उनको इकट्ठा करना। अब उनको इकट्ठा कैसे करेंगे, देखिए जो भी इसके अंदर शामिल आ जाते हैं कि आ, फेल क्लस्टर बम हो गए, जो मतलब फटे नहीं, आ, जिनको छोड़ दिया गया, जिनको छोड़ा गया मतलब कि अब एक तरीके से छोड़कर भाग गए, बच गए, जो यूज नहीं हो पाए, तो उनको इकट्ठा करते हैं कौन से, इस कन्वेंशन के तहत। क्लियर हुआ? ये हो गया आपके सामने क्लस्टर बम। अब एक आता है थर्मोबैरिक। अब थर्मोबैरिक क्या होता है कि इसको आप एरोसोल बम कह लो या ईंधन वायु विस्फोटक कह लो या वैक्यूम बम कह लो, इसके काफी सारे नाम हो जाते हैं। ये काफी बड़ी मात्रा के अंदर एक हाई टेम्परेचर जनरेट करता है। एक तरीके से जहां पर ये बम गिरता है वो वहां पर जो ऑक्सीजन है उसको सोख लेता है। ये कौन सा वाला थर्मोबैरिक हथियार जो होता है जहां पर भी गिरता है वहां के आसपास के एरिया का जो होता है वो ऑक्सीजन ये सोख लेता है और फिर विस्फोट होता है इसके अंदर। और ये थर्मोबैरिक हथियार है ये क्लस्टर बम से काफी ज्यादा खतरनाक होता है। देखिए दो हथियार हैं आपको ध्यान रखना है, एक मदर ऑफ ऑल बम है, एम ओ कहते हैं, एक फादर ऑफ ऑल बम है। ये जो है वो अमेरिका के पास है और ये जो है वो रूस के पास है। कहा जा रहा है यही वैक्यूम बम है, ठीक है। फादर ऑफ ऑल बम जो है वो कहा जा रहा है कि रूस ने जो है वो यूक्रेन के ऊपर गिराया है एक बिल्डिंग के ऊपर, और ये काफी ज्यादा खतरनाक है as compare to mother of all bomb से। क्लियर।
तो ये जो ये जो हथियार है दो अलग अलग स्टेप में मतलब ये विस्फोट होता है इस फादर ऑफ ऑल बम या फिर कहीं वैक्यूम बम के अंदर। इसको लॉन्च दो तरीके से किया जा सकता है, एक तो टैंक से कर दिया, एक या फिर इसको विमान से गिरा दिया। जहां पर आपके सामने अभी वीडियो दिखाऊंगा जिसके अंदर विमान के द्वारा जो है इस बम को गिराया गया है। अब यहाँ पर जब ये पहला जब इसके अंदर विस्फोट होता है, जब ये बिल्डिंग पर गिरता है या कहीं पर भी जमीन पर गिरता है, तो अपने कंटेनर को खोलने के लिए, जो भी एक मिसाइल होती है अपने कंटेनर को खोलने के लिए, तो पहला विस्फोट वहां होता है। और जब इसके अंदर जब पहला विस्फोट होता है तो अपने आसपास का एरिया जो होता है, अपने आसपास के एरिया में एक बादल बना लेता है। उस बादल में, उस जो धुआंधार बादल होता है उसके अंदर क्या होता है, फ्यूल होता है और साथ ही साथ मेटल आ, मेटल के भी कण होते हैं। और फिर इसके बाद इसमें एक चिंगारी आती है और चिंगारी के बाद इतना बड़ा एरिया के अंदर फिर विस्फोट होता है। और ये इतना ज़्यादा खतरनाक विस्फोट होता है कि आसपास की इमारतें होगी वो भी खत्म हो जाती हैं। और इतना ज़्यादा खतरनाक है, समझो कि यहाँ पर अगर कोई इंसान भी खड़ा होगा तो वो वाष्प बन जाएगा, वो वेपराइज हो जाएगा। यानी एकदम जैसे होता है ना पानी जो वेपराइज हो जाता है, हंड्रेड डिग्री पे उबल जाता है, तो ऐसा समझो कि इंसान का भी कुछ भी कण यहाँ नहीं मिलेगा, इतनी ज्यादा हीट जनरेट करता है ये थर्मोबैरिक बम या फिर कहीं वैक्यूम बम। अभी आपको सिखाता हूँ, ये देखिए, ये यहाँ पर जो है इसको दागा गया यहाँ से, तो यहाँ पर गिरा तो पहला विस्फोट तो इसने अपने कंटेनर पे किया और फिर इसने एक क्लाउड बना लिया यहाँ पर, और जब क्लाउड बना लिया फिर इसके अंदर एक चिंगारी आती है और फिर ये बड़ी मात्रा में फिर और फैल जाता है। तो दो तरीके से होता है। अभी आपके सामने यहाँ पर ये जो इमेज इमेज का एक वीडियो है, इसको मैं शो करता हूँ तो आप समझेंगे कि कहाँ पर इसके अंदर विस्फोट होता है। एक मिनट जरा, हाँ ये देखिए, तो ये एक बिल्डिंग है खारकीव के अंदर ही था। तो यहाँ पर ये देखिए पहला बम, और यहाँ पर देखेंगे ना तो ये जो बम हुआ है ये अटैक, ये देखिए एक मिनट मैं इसको पॉज करता हूँ, ये एक हवाई जहाज जो है उसके द्वारा अटैक किया गया है। रूस के रूस की जो हवाई जहाज थी उसी ने इस पर अटैक किया था। ये देखिए यहाँ पर शायद आपको दिखा हो, ये हाँ ये रहा, ये जो है ये रहा, एक हवाई जहाज ने ये जो ऊपर से गिराया था, ये यहाँ पर गिरेगा तो पहले पहले पे यहाँ पर इतने में विस्फोट होगा इसके ऊपर, फिर ये एक बादल बनाएगा और फिर इतनी जल्दी होता है कि पता नहीं चलता, और इतनी ज़्यादा हीट जनरेट करता है कि यहाँ पर अगर कोई खड़ा भी होता है तो उसकी मौत हो जाती है। और यहीं पर जो था कि जो नवीन जो कर्नाटक के थे, उनकी भारतीय छात्र थे, उनकी मृत्यु हो गई थी इस बॉम्ब के अंदर ही। क्लियर हुआ? तब आगे चलते हैं। देखिए क्लस्टर युद्ध सामग्री पर तो कन्वेंशन है, ठीक है, और क्या कन्वेंशन है वो देख लेते हैं कि देखिए क्लस्टर युद्ध सामग्री पर जो कन्वेंशन है उसमें देखिए संयुक्त राष्ट्र ने यानी यूएन के द्वारा इसको अपनाया गया था और इसको कानूनी साधन दिया गया था। इसमें क्या था, क्लस्टर युद्ध सामग्री को कि सभी प्रकार का उसका आप उपयोग कर रहे हो, उसका प्रोडक्शन कर रहे हो, उसको ट्रांसफर कर रहे हो, उनको इकट्ठा कर रहे हो, सबको प्रतिबंधित करता है। और इस कन्वेंशन कहता है जो जीवित बचे हुए लोग हैं, जो समुदाय है, उनको हेल्प पहुंचाना, जो भी कंटामिनेटेड एरिया है वहां से लोगों को निकालना, साथ ही साथ जोखिम को जितना हो सकते उसको कम करना, भंडार अगर उसका कहीं पर इकट्ठा किया गया है इनको नष्ट करने में, इन सब में कामों में ये हेल्प करता है। अब साथ ही साथ कब इसको लागू किया गया था, कब बनाया गया था, इसको जान लेते हैं कि देखिए 2008 में डबलिन में आयरलैंड में इसे अपनाया गया था और ओस्लो जो नॉर्वे में है इसको हस्ताक्षर के लिए खोला गया था। वहां पर 30 देशों ने इसका अनुसमर्थन किया था और इसके बाद 2010 में ये लागू हो गया था। वर्तमान की डेट में अगर आज बात करें यानी प्रेजेंट टाइम में, तो इस कन्वेंशन के अंदर 110 स्टेट पार्टीज हैं, 13 हस्ताक्षरकर्ता देश इसके अंदर शामिल हैं। और जो देश इसके अंदर शामिल है जिसकी उन्होंने इसकी पुष्टि कर रखी है, तो वो इस क्लस्टर बम का उपयोग नहीं कर सकते हैं। साथ ही साथ इसका डेवलपमेंट, इसका प्रोडक्शन, इसको ट्रांसफर, इन सब को करने में ये क्या होते हैं कि वो बाध्य होते हैं, वो इनका यूज नहीं कर सकते। अब भारत की स्थिति जान लेते हैं कि क्या भारत ने इस कन्वेंशन के ऊपर हस्ताक्षर कर रखे हैं क्या? नहीं, भारत ने इसके ऊपर कोई भी हस्ताक्षर नहीं कर रखे हैं। इवन हम तो इसका पक्षकार भी नहीं करते हैं कि सही है, हम कहते भी नहीं है इसको तो। तो साथ ही साथ इसके अंदर और कौन से देश शामिल नहीं है? देखिए अमेरिका इसके अंदर नहीं है, रूस इसके अंदर नहीं है, चीन इसके अंदर नहीं है, पाकिस्तान इसके अंदर नहीं है, हमारा बेटा भी नहीं है यानी इसके अंदर, और इसराइल भी इसके अंदर शामिल नहीं है, और भी बहुत सारे देश हैं जो इसके अंदर शामिल नहीं है। अब वैक्यूम बम के ऊपर देखिए कोई भी अंतर्राष्ट्रीय कानून या समझौता तो है नहीं, लेकिन जिस तरीके से युद्ध युद्ध के अंदर यूज किया जा रहा है वैक्यूम बम का, और बहुत बड़ी एक संख्या में नागरिक आबादी के ऊपर इसका यूज करना, उसके खिलाफ क्या है, एक कन्वेंशन है 1899 से लेकर 1907 तक हेग में सम्मेलन के तहत इस कार्रवाई को बढ़ावा देते हैं कि आप नागरिकों के खिलाफ किसी भी हथियार का यूज नहीं कर सकते हैं। क्लियर? तो यह कन्वेंशन हुआ था, अंतर्राष्ट्रीय संधियों की एक श्रृंखला है जिसे कब क्या वर्ष 1899 से लेकर 1907 के नीदरलैंड के हेग में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों के माध्यम से जारी किया गया था। ये क्या काम करते हैं? ये युद्ध में जो पारंपरिक नियमों को शक्ति और शक्ति के साथ पालन, अनुपालन तथा उन नियमों को परिभाषित करता है जिनका युद्ध के दौरान युद्ध युद्धरत पक्षों द्वारा पालन किया जाना चाहिए। मतलब आप नागरिकों को टारगेट मत करिए, जो आम लोग हैं उनको टारगेट टारगेट मत करिए। इवन जैसे आर्मीज आर्मीज के बीच में जो लड़ाई होती है उसी तरीके से वो लड़ी जानी चाहिए। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को जो ये क्लस्टर बम है, थर्मोबैरिक हथियार है, या फिर कहीं वैक्यूम बम है, एरोसोल बम कहते हैं इसको, या फिर फादर ऑफ ऑल बम है जो रशिया ने इसको नाम दे रखा है, इन सब की जानकारी आपको अच्छे से मिल गई होंगी। तो मिल गई होंगी तो आप कैसे मुझे समझा सकते हो कि आप वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, क्योंकि आपके एक सब्सक्रिप्शन से बहुत ज़्यादा हेल्प या फिर मोटिवेशन मिलती है। साथ ही साथ पीडीएफ भी आप लोग इसकी डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो वहाँ पर जाके आप पीडीएफ जो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.